दोस्तों, yes bank की बात करें, यहाँ पे क्वार्टर फोर का रिजल्ट हमारे सामने आने वाला है। अब बचे हैं दो दिन, कैसा रिजल्ट होगा उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा देखें तो आरबीआई की तरफ से इस समय बैंकिंग सेक्टर को लेकर लगातार बहुत सारे सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। आप समझ सकते हो कि इससे पहले पेटीएम का जो बिजनेस था उसको एक तरह से बंद करवाया और वो बिजनेस आप देख सकते हो कि पेटीएम का जो डिजिटल ट्रांजैक्शन का बिजनेस yes bank के पास आ गया। अब आरबीआई ने सख्त कदम उठाए कोटक महिंद्रा बैंक के ऊपर और इसके पीछे जो वजह है उसको भी समझेंगे। सबसे जो बड़ी बात है कि yes bank को इसका क्या एडवांटेज मिल सकता है, क्या इससे कस्टमर बेस में इजाफा हो सकता है, उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे जो बड़ी डील हो रही है वो इशारा करिए कि yes bank में एक ज़बरदस्त तेज़ी की संभावना बनने लगी है। क्या इस बार रिजल्ट बेहतर होगा तो एक शानदार तेज़ी फिर बनेगी और इस बार स्टॉक कमाल कर सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दब-, दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस समय सवा तीन का टाइम है, पंद्रह मिनट बाकी है बाजार क्लोज होने में। इस समय निफ्टी बैंक 48,498 के स्तर पर, जहाँ पे 309 पॉइंट की तेजी है, यानी पॉइंट सिक्स फोर परसेंट अपर है निफ्टी बैंक। तो निफ्टी बैंक तो अच्छा कर रहा है, लेकिन निफ्टी प्राइवेट बैंक की तेजी बहुत कम है, 24,143 के स्तर पे पॉइंट वन फोर परसेंट की ही तेजी है। तो इसके पीछे वजह कोटक महिंद्रा बैंक, जहाँ पे भारी भरकम गिरावट है और निफ्टी प्राइवेट बैंक इंडेक्स में वो शामिल है, इस वजह से ये तेजी दिखाई नहीं दे रही है। अब इसके बीच में yes bank आज काफ़ी अच्छा कर रहा है। आप देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत तो बिल्कुल फ्लैट हुई 25.45 पर, लेकिन वहाँ से एक तेज़ी का वातावरण बना। 26.30 का इसने इंट्राडे में हाई बनाया, जो लो है वो 25.25 का है। नहीं, कुछ समय के लिए जो भले स्टॉक में गिरावट हुई हो, लेकिन काफ़ी अच्छी तेज़ी बताई स्टॉक ने। इस समय भी 26 के आसपास ट्रेड करा है, जहाँ पे 2.16% की शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है। अब आप देख सकते हो कि ये जो तेज़ी बनी है इसके पीछे वजह कोटक महिंद्रा बैंक का पूरा मामला। आरबीआई ने उसके अब नए ऑनलाइन कस्टमर जोड़ने पे रोक लगा दी गई है। इसके अलावा जो दूसरे जो मोबाइल ऐप के माध्यम से जो भी नए कस्टमर जो वहाँ पे अपने अकाउंट खोलने चाहते हैं उन सब के ऊपर भी रोक लग गई है। क्रेडिट कार्ड के ऊपर रोक लगी है ऑनलाइन। तो ये देख सकते हो कि इसके पीछे वजह कि वो नई टेक्नोलॉजी नहीं अपना रहे थे, जिस तरह से उनके कस्टमर बढ़ रहे थे उस हिसाब से जो आईटी टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी आउटडेटेड थी, जिससे कस्टमर को पूरी हर तरह से जो असुविधा होती थी, उनको समय पे उनके ट्रांजैक्शन नहीं हो पा रहे थे, बहुत सारी प्रॉब्लम होती थी। और आरबीआई पिछले दो साल से उनको बार बार वार्न कर रहे थे कि आप टेक्नोलॉजी अपग्रेड करें, और ये इन्होंने ध्यान दिया नहीं और फाइनली आरबीआई ने उनके ऊपर सख्त कदम उठा लिया। और आप देख सकते हो कि आज उनके लिए ये बड़ी प्रॉब्लम है और शेयर की प्राइस भी ज़बरदस्त गिरी है। लेकिन इससे yes bank को क्या फ़ायदा होगा? तो आप देख सकते हो कि डिजिटल टेक्नोलॉजी में yes bank दूसरी बैंक बैंकों के मुकाबले बहुत आगे है। जब से yes bank ने नई शुरुआत की है, लगातार इन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड किया है। काफ़ी शानदार और उम्दा क्वालिटी की इनके पास टेक्नोलॉजी है। ऐसे में जो कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ जो कस्टमर जाने वाले थे वो अब शिफ्ट होंगे yes bank की तरफ। तो yes bank को अब इस बार एक फिर से अपॉर्चुनिटी है कि वो कस्टमर बेस अपना बढ़ा सकता है और नई टेक्नोलॉजी के दम पे। ऑलरेडी इसीलिए आप देखें तो लगातार इनको अच्छे मौके दिए जाते हैं। आप देखें तो रसिया के रूबेल और इंडिया के रुपये के बीच में जब कारोबार शुरू हुआ तब भी yes bank को ही आरबीआई ने सबसे पहले चुना। और आप देख सकते हो कि यूपीआई का जो ट्रांजैक्शन में तो ऑलरेडी 33% से ऊपर का मार्केट शेयर yes bank का है ही। इसके अलावा अगर आप देखें तो पेटीएम के टाइम में जब प्रॉब्लम हुई तब भी yes bank ने उनके कारोबार को संभाला। तो ये एक बहुत बड़ा मौका है और एक अपॉर्चुनिटी है जिससे yes bank अपने कारोबार को बढ़ा सकती है, आगे लेके जा सकती है। अब आज वोडाफोन आइडिया का एफपीओ भी आ चुका है। आप देख सकते हो कि एफपीओ में लिस्टिंग भी अच्छी हुई है। अब वोडाफोन आइडिया की आगे की क्या संभावना है, अगर आप उसको जानना चाहते हो तो ऑलरेडी वोडाफोन आइडिया पे आज हमारा वीडियो बना है, उसको जाके आपको देखना चाहिए कि विजन क्या है, क्या ये स्टॉक आने वाले इसमें हंड्रेड हो सकता है या फिर यहाँ से गिरावट होगी। वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। टोटल एनालिसिस वीडियो है, आपको ज़रूर देखना चाहिए। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है वोडाफोन आइडिया की जिस तरह से एफपीओ के माध्यम से शेयर जोड़े गए, अब आप देख सकते हो कि जो आज इसकी जो टोटल इक्विटी बेस है वो देख सकते हो कि यहाँ पे six thousand six hundred forty eight crore की हो चुकी है। सोलह सौ छत्तीस करोड़ नए इक्विटी शेयर जोड़े गए। तो अब पूरे हमारे स्टॉक मार्केट में नंबर वन पे वोडाफोन आइडिया इक्विटी शेयर की क्वांटिटी के मामले में। अब नंबर दो पे अगर आप देखें तो आपको यस बैंक दिखाई देगा। यस बैंक के अंदर टोटल जो इक्विटी शेयर है वो two thousand eight hundred seventy six point seven eight crore की शेयर है और ये नंबर दो पे यस बैंक है। नंबर तीन पे अगर आप देखें तो आपको इंडियन ओवरसीज़ बैंक दिखाई देगी, जिनके जो total equity share one thousand eight hundred ninety point two four crore equity share है। और उसके बाद में आप देखिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड जिसके one thousand four hundred twelve point one two crore share है। और उसके बाद में आपको सुजलॉन का नाम दिखाई देगा जिसके one thousand three hundred sixty one point two eight crore share है। और उसके बाद में I R F C जिसके one thousand three hundred six point eight five equity share है। तो ये देख सकते हो कि इस लिस्ट में यस बैंक नंबर दो पे आ चुका है। अब क्वार्टर फोर आने वाला है, कैसा क्वार्टर फोर रह सकता है? तो जिस तरह से यस बैंक की तरफ से जो डिपॉजिट और एडवांस के जो आंकड़े जारी किए गए वो काफ़ी उत्साहवर्धक है, जो इशारा करे कि इस बार अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। क्वार्टर फोर के दरमियान यस बैंक के एडवांस की बात करें तो ये आपको two lakh twenty eight thousand four hundred sixty five crore के आसपास दिखाई देगा, जिसमें फोर्टीन पॉइंट वन परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पर अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। पिछले साल ये two lakh two hundred one crore के आसपास था, तो इससे कह सकते हैं कि इस बार रिजल्ट में इसका असर बिल्कुल देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी यहाँ पे फाइव परसेंट की वृद्धि देखने को मिल रही है। दिसंबर क्वार्टर में two lakh seventeen thousand five hundred twenty three crore के आसपास रहा।
इसके अलावा अगर हम डिपॉजिट ग्रोथ की बात करें तो उसमें 22.5 परसेंट की शानदार ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिल रही है, जो two lakh sixty six thousand three hundred sixty four crore के आसपास रहा है। पिछले क्वार्टर में ये two lakh seventeen thousand five hundred two crore के आसपास था। और यहाँ पे अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी देखें तो आपको टेन पॉइंट वन परसेंट की वृद्धि देखने को मिल रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो सी ए एस ए का जो रेशियो है इस बार वो eighty two thousand three hundred fifteen crore के आसपास, जहाँ पे ट्वेंटी थ्री परसेंट की ज़बरदस्त ईयर ऑन बेसिस पे जंप देखने को मिल रही है। पिछले साल sixty six thousand nine hundred three crore के आसपास था। तो कुल मिला के आप देख सकते हो कि बैंक के ज़बरदस्त अकाउंट भी खुले इस बार, साथ में कंपनी का डिपॉजिट और लोन भी बढ़ा है। तो इससे क्लियरली समझ सकते हो कि इस बार रिजल्ट होगा वो बेहतर होगा ही। और वैसे भी अगर हम पिछले रिजल्ट देखें तो लगातार रिवेन्यू बढ़ ही रहा है। दिसंबर 2022 में जहाँ पे six thousand nine hundred eighty seven crore के आसपास था, वो दिसंबर 2023 में eight thousand two hundred forty three crore तक पहुंच गया और लगातार हर क्वार्टर में हमें रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई देगा। साथ में अगर प्रॉफिट की भी बात करें तो दिसंबर 2022 में 55.07 करोड़ के आसपास था, वो दिसंबर 2023 में बढ़ के 243 करोड़ तक पहुंच गया है। ज़बरदस्त बढ़ा है प्रॉफिट भी, और इसीलिए जो इस बार प्रॉफिट है वो बढ़ने की पूरी उम्मीद है और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी बढ़ सकता है और ऐसे में इसकी प्राइस बढ़ेगी, कोई रोक नहीं पाएगा। अब कुछ बड़ी डील हुई है, वो डील की तरफ चलते वो क्या इशारा करिए तो सुबह ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट पर twenty five point three five की प्राइस से seventeen lakh sixty five thousand शेयरों की बिकवाली हुई। फिर ग्यारह बजकर चौबीस मिनट पर twenty five point three zero की प्राइस से twelve lakh thirty five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद एक बजकर छब्बीस मिनट पर twenty five point five zero की प्राइस से twenty three lakh ninety seven thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर एक बजकर सत्ताईस मिनट पर twenty five point five five की प्राइस से twenty seven lakh eighty one thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद फिर एक बजकर तीस मिनट पर twenty five point six five की प्राइस से सेवनटीन लाख फोर्टीन थाउजेंड शेयरों की खरीदारी हुई। तो फिर एक बजकर इकतीस मिनट पर twenty five point seven five की प्राइस से twenty one lakh eighty eight thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी और हुई। फिर एक बजकर पैंतीस मिनट पर twenty six point zero five की प्राइस से ट्वेंटी वन लाख शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो फिर उसी समय एक बजकर पैंतीस मिनट पर twenty six point one zero की प्राइस से seventeen lakh sixty nine thousand शेयरों की एक खरीदारी और हुई। फिर दो बजकर उन्नीस मिनट पर ट्वेंटी सिक्स की प्राइस से eighteen lakh forty two thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। उसी समय दो बजकर उन्नीस मिनट पर twenty six point zero five की प्राइस से fourteen lakh seventy five thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी और हुई। तो कुल मिला के देख सकते हो कि पूरे दिन में आज बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी की है। सिर्फ सुबह सुबह एक बिकवाली, बाकी ओवरऑल जिस तरह से बड़े फंड हाउस ने खरीदारी की है, ये सारा है कि yes bank आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न आपको दे सकता है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि yes bank में खरीदारी कर ले। यहाँ पे अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए अगर इसके टेक्निकल ट्रेंड्स देखें तो बुलिश बने हुए, यानी आने वाले समय लॉन्ग टर्म में इसकी तेजी जारी रहेगी। शॉर्ट टर्म जो टेक्निकल ट्रेंड्स भी बुलिश ही बने हुए हैं, यानी चाहे आप शॉर्ट टर्म के लिए खरीदें या लॉन्ग टर्म के लिए, yes bank दोनों मामले में आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है, तो दाव आपको लगाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.